अगर हम पौधे के साथ थोड़ी सी जो है लापरवाही मेंटेन करते हैं तो पौधे भी जो है अपना रूखापन दिखा देते हैं, जैसे इस पौधे के साथ हुआ है। हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों ये देख रहे हैं आप मनी प्लांट की ये जो है एक वैरायटी है। वैसे तो मनी प्लांट जो है हार्डी पौधा होता है, बट जो उनकी कुछ वैरायटी होती है काफ़ी जो है नाजुक सी होती है। अगर हमने विंटर में ध्यान नहीं दिए दिया तो क्या है कि पौधे बहुत जल्दी जो है ख़राब हो जाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, neonpothos है जो विंटर में बहुत ही ज़्यादा बुरी कंडीशन में चला गया। ये नहीं है कि दोस्तों आ, सिर्फ आपके ही पौधे ख़राब होते हैं, हमारे भी पौधे ख़राब होते हैं। तो ये बिल्कुल नॉर्मल बात है। तो दोस्तों चलिए बताती हूँ कि आखिर इस पौधे के साथ ऐसा क्या हुआ कि पौधा जो है इतनी बुरी कंडीशन में आ गया। तो सबसे पहला रीजन है दोस्तों, ये पौधा है जो फुल्ली जो है फॉग एरिया में बिल्कुल ओपन में रखा हुआ था। फॉग की जो बूंदें हैं पौधे पे, इनकी पत्तियों पे पड़ती थी, इसकी वजह से जो है ठंड के कारण, कोहरे के कारण जो है ये पौधे जो है ऐसी हालात हो गए हैं। तो अगर चलिए अब तो हो गए हैं तो हम इनमें जो है सुधार कैसे लाएं, पौधे को जो है न्यू ग्रोथ के लिए जो है कैसे प्रिपेयर करें। तो सबसे पहला काम जो हमने करना है, जितनी भी इनकी पत्तियां हैं, जितनी किया दोस्तों सारी की सारी जो है पत्तियां इनकी खराब हो गई हैं, तो सारी की सारी जो है पत्तियां हमने क्या करना है, इनको प्लांट से जो है निकाल देना है। पौधे को जो है अच्छी तरीके से क्लियर कर लेना है। कोई भी जो है सूखी हुई पत्तियां पौधे में जो है लगी नहीं होनी चाहिए। तो देखिए सारी की सारी जो है मैंने क्लीन। तो अगर हम इन पौधे को जो है इंडोर रख लिए होते या फिर वहां पे रखे होते जहां पे फॉग जो है डायरेक्ट पौधे पे जो है ना पड़ता, या फिर ग्रीन नेट के नीचे रख दिए होते, तो पौधे में जो है ऐसी कंडीशन नहीं आती। इसको जो है कोहरे की बहुत ज्यादा मार पड़ गई, इसकी वजह से जो पौधा है बिल्कुल ही खराब हो गया है। तो घबराने वाली बात नहीं है, पत्तियां इनकी सारी निकल गई है, बट बहुत जल्दी जो है इनमें जो है पौधे की जो है ग्रोथ आ जाएगी। अब देखिए आज है फोर्टीन फरवरी और बहुत जल्दी जो है इनमें न्यू न्यू जो है शूट आने शुरू हो जाएंगे, जितने भी इनके नोड एरिया है। तो पौधा है तो फिर से जो है हरा भरा जो है हो जाएगा। तो देखिए सारी पत्तियां क्लियर कर लिए मैंने। अब क्या करना है, हम ऊपर से जो है इनकी कटाई कर देंगे, इनको प्रून कर देंगे। ज्यादा हमने इनकी जो है स्टेम रखना नहीं है। तो ये देखिए इतनी लंबी जो है इनके स्टेम, तो क्या है मैंने यहाँ से ऊपर से बिल्कुल जहां तक मॉस मॉस स्टिक जहाँ पे खत्म हो रहा है सॉरी, वहां से मैंने काट दिया। तो ऐसे करके जो है हमने कट कर देना है। अब जहां से हम कट करेंगे वहां से दो तीन जो ब्रांचेस जो है इनके आएंगे। जाहिर सी बात है जहां से काटना है वहां से बाय नेचर है कि दो से या तीन ब्रांचेस जो है निकल आएंगे।
तो ऐसे हमने कर देना है। उसके बाद हमने क्या करना है कि हमने मॉस स्टिक हटाना नहीं है, पौधे को बिल्कुल ऐसे ही रहने देना है। अब हमने जो काम करना है इनकी मिट्टी पे काम करना है। तो मिट्टी पे काम ये करना है दोस्तों कि मिट्टी को जो है हल्की सी जो है गुड़ाई कर देंगे। और एक बात और ध्यान रखें, जितने भी जो इनके एरियल रूट हैं वो सड़ गए हैं, गल रहे हैं, तो उनको भी जो है पौधे में लगे नहीं रहने देना है, उनको एरियल रूट को भी जो है काट देना है। तो यहाँ पे नीचे की तरफ जो था उनको भी मैंने काट दिया। और देखिए इनमें एरियल रूट काफी जो है वो सड़ रहे हैं, तो इनको भी मैं काट दे रही हूँ। तो सारी सूखी पत्तियां, सारी सूखी स्टेम निकालने के बाद हमने क्या करना है, पौधे की जो है गुड़ाई कर लेना। गुड़ाई करने के बाद हमने इनमें जो है फर्टिलाइजर देना है। तो फर्टिलाइजर में हम इनको क्या देंगे कि पौधा जो है बहुत जल्दी से हरा भरा हो जाए। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, एप्सम सॉल्ट जो है पानी में मिला के पूरे तरीके से जो है इन पे स्प्रे करना है और साथ में जो है पौधे में भी देना है। उसके पहले हम इनमें जो है वर्मी कंपोस्ट देंगे। तो सिंपल वर्मी कंपोस्ट दे दीजिए या, या फिर जो है काउडंग मैन्योर है आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों फर्टिलाइजर देने वाला वीडियो मेरे से डिलीट हो गया है। तो अब देखिए जितनी भी सूखी पत्तियां निकली हैं उनका हम क्या कर सकते हैं, लीफ मोल्ड बना सकते हैं। बहुत अच्छा जो है खाद बन के रेडी हो जाएगा कुछ ही दिनों में। तो और जितने भी स्टेम निकले हैं तो हम इनको फेंकने की बजाय जो है बहुत सारे जो है इनसे ही प्लांट जो है बना सकते हैं। तो एक एक नोड एरिया हम लगा देंगे तो ये पौधा जो है बहुत जल्दी जो है ग्रो कर जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने काट लिए हैं एक एक दो दो नोड एरिया छोड़ के। और हमने सिंपल क्या करना है, एक नोड एरिया जो है मिट्टी के नीचे जो है दबा देना है और ऐसे करके ये हफ्ते के अंदर में जो है इनमें जो है रूट जो है आ जाएंगे और हमारे पास जो है एक से बहुत सारे जो है पौधे फ्री में जो है रेडी हो जाएंगे। तो दोस्तों मनी प्लांट की ही वैरायटी है गोल्डन pothos. तो देखिए इनको कुछ उतना खास असर नहीं पड़ता है विंटर का, हालांकि इनकी ग्रोथ स्लो हो जाती है बट इतना फर्क नहीं पड़ा है। आपके सामने जो है एग्जाम्पल देखिए, इनको मैं वॉल के थ्रू जो है ट्रेलिंग करा रही हूँ और सिंपल इनको जो है मैंने धागे से बांध रखे हैं सपोर्ट के लिए। तो देखिए इनकी जो पत्तियां कितनी प्यारे प्यारे से लग रहे हैं ये पौधे। तो वहीं पे दोस्तों ये देखिए ये भी neonpothos है, लेकिन इनकी जो है कंडीशन बहुत अच्छी है, काफी अच्छे से जो है हेल्दी ग्रो कर रहे हैं। इनका रीजन ये है दोस्तों, देखिए ये वॉल के पास रखे हुए हैं और ऊपर से इनके ऊपर जो है शेड आ जाती है, तो इसकी वजह से जो है कोहरे होते हैं वो इन पे पड़े नहीं है। तो ये पौधा बहुत अच्छे से जो है ग्रो किया है। और एक दूसरी जो बात है, ये पौधे जो है ग्रुप में रखे हुए हैं, तो विंटर में जो पौधे को ग्रुप में रखना बहुत ही जरूरी है। तो इसकी वजह से जो है ह्यूमिडिटी और जो गर्माहट है पौधे के आसपास जो है बनी रहती है, इसलिए विंटर में जो हमेशा पौधे को जो है एक ग्रुप में रखना चाहिए। तो ये देखिए, और वो देखिए आपने पौधा देखा बिल्कुल अकेला रखा हुआ था।
तो ये गोल्डन pothos है, इनकी भी काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रही है। तो दोस्तों ये एक छोटा सा वीडियो था मेरे मनी प्लांट के ऊपर कि कंडीशन इनकी ख़राब हो गई है। अब जैसी ग्रोथ होगी तो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। Thank you.